पंचिकुला में 24 साल के युवक की चाकू से गोद कर हत्या कर दी गई मामला सेक्ट सोला की इंद्रा कलोनी का बताया जा रहा है जहां 9 अग्यात लोगों ने 3 युवकों पर एक साथ हमला कर दिया इस हमले में एक युवक की मौत हो गई पंचिकुला में 24 साल के युवक की चाकू से गोद कर हत्या कर दी गई मामला सेक्ट सोला की इंद्रा कलोनी का बताया जा रहा है जहां 9 अग्यात लोगों ने 3 युवकों पर एक साथ हमला कर दिया इस हमले में एक युवक की मौत हो गई मृतक युवक फ्लेक्स का काम करता था जिसकी पहचान इंद्रा कलोनी निवासी मुकेश के रूप में हुई है हाला की मौके पर पहुंची पुलिस ने शवको कबजे में लेकर आगे की जांच शुरू कर दी है पंचकुला में 24 साल के युवक की चाकू से गोट कर हत्या कर दी गई मामला सेक्टर 16 की इंद्रा कलोनी का बताया जा रहा है जहां 9 अग्यात लोगों ने 3 युवकों पर एक साथ हमला कर दिया इस हमले में एक युवक की मौत हो गई मृतक की युवक फ्लेक्स का काम करता था जिसकी पहचान इंद्रा कलोनी निवासी मुकेश के रूप में हुई है हाला की मौके पर पहुंची पुलिस ने शेफ को कबजे में लेकर आगे की जांच शुरू कर दी है पंचिकुला में 24 साल के युवक की चाकू से गोत कर हत्या कर दी गई मामला सेक्टर 16 की इंद्रा कलोनी का बताया जा रहा है जहां 9 अग्यात लोगों ने 3 युवकों पर एक साथ हमला कर दिया इस हमले में एक युवक की मौत हो गई मृतक युवक फ्लेक्स का काम करता था जिसकी पहचान इंद्रा कलोनी निवासी मुकेश के रूप में हुई है हाला की मौके पर पहुंची पुलिस ने शवको कबजे में लेकर आगे की जांच शुरू कर दी है पंचिकुला में 24 साल के युवक की चाकू से गोत कर हत्या कर दी गई मामला सेक्टर 16 की इंद्रा कलोनी का बताया जा रहा है जहां 9 अग्यात लोगों ने 3 युवको पर एक साथ हमला कर दिया इस हमले में एक युवक की मौत हो गई मृतक युवक फ्लेक्स का काम करता था जिसकी पहचान इंद्रा कलोनी निवासी मुकेश के रूप में हुई है हाला की मौके पर पहुंची पुलिस ने शब को कबजे में लेकर आगे की जांच शुरू कर दी है पंचकुला में 24 साल के युवक की चाकू से गोत कर हत्या कर दी गई मामला सेक्ट सोला की इंद्रा कलोनी का बताया जा रहा है जहां 9 अग्यात लोगों ने 3 युवक पर एक साथ हमला कर दिया इस हमले में एक युवक की मौत हो गई मृतक युवक फ्लेक्स का काम करता था जिसकी पहचान इंद्रा कलोनी निवासी मुकेश के रूप में हुई है हाला की मौके पर पहुंची पुलिस ने शबको कबजे में लेकर आगे की जांच शुरू कर दी है पंचिकुला में 24 साल के युवक की चाकू से गोत कर हत्या कर दी गई मामला सेक्टर 16 की इंद्रा कलोनी का बताया जा रहा है जहां 9 अग्यात लोगों ने 3 युवकों पर एक साथ हमला कर दिया इस हमले में एक युवक की मौत हो गई मौत क्युवक फ्लेक्स का काम करता था जिसकी पहचान इंद्रा कलोनी निवासी मुकेश के रूप में हुई है हाला की मौके पर पहुंची पुलिस ने शबको कबजे में लेकर आगे की जांच शुरू कर दी है